हेलो फूडी, कैसे हो आप सभी। मैं आपकी दोस्त और ऑनलाइन शेफ खुशबू कनौजिया तहे दिल से अपने चैनल Ghar ka Zaika with khushbu में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ Bread biryani की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आपने तो Bread की कई तरह की रेसिपी खाई होंगी, बट Bread biryani ना आपने कभी खाया होगा, ना आपने इसे कभी सुना होगा। तो दोस्तों, आप मेरे वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इसके लिए हमें जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो सारी ये हैं। तो सबसे पहले हम बासमती इंडिया गेट राइस लेंगे। इसे हम 10-15 मिनट के लिए पानी में सोक कर लेंगे। और हम आलू लेंगे, इसे
बड़े बड़े स्लाइस में कट कर कर इसका छिलका उतार लेंगे और इसे अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लेंगे। फिर हम प्याज लेंगे, वो भी पतला पतला स्लाइस में कटा हुआ। हरी मिर्च लेंगे, गाजर लेंगे, इसे भी अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और इसका छिलका भी उतार लेंगे। हरी मटर लेंगे एक कटोरी भर, काजू और किशमिश लेंगे। और इसका मेन इंग्रेडिएंट्स है वो Bread. Bread लेंगे और इसे भी हम स्लाइस में कट कर लेंगे। हमारी सारी इंग्रेडिएंट्स रेडी है। बस इसमें हमें दो सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स और ऐड करना पड़ेगा, वो आपको हम अपनी वीडियो में दिखाएंगे। तो आप मेरी वीडियो को बिना मिस किए हुए ज़रूर देखिए। अब हम सारी वेजिटेबल को फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए एक पैन लेंगे, उसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें गाजर को फ्राई करेंगे। मैं आपको एक टिप्स बताती हूँ।
अगर आप वेजिटेबल को थोड़ा जल्दी और क्रिस्प पकाना चाहते हैं तो आप इसमें चुटकी भर नमक ऐड कर दीजिएगा, इससे हमारा भेजी बहुत ही क्रिस्प बनेगा।
हमारा गाजर फ्राई हो गया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसी तरह हम आलू को भी फ्राई कर लेंगे। अब हम किशमिश और काजू को भी फ्राई कर लेंगे इसी तरह।
गोल्डन ब्राउन होने तक हम प्याज को भी फ्राई कर लेंगे। अब हम Bread को चार स्लाइस में कट कर कर इसे भी डीप फ्राई कर लेंगे। इसका सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जो कि हमने आपको बताया था वो है क्रीम और दही। अगर हम एक कप दही लिए हैं तो उसमें चौथाई भर क्रीम डालेंगे और इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे और हमारी जब दही पके तो वो फटी ना। अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। मसाले में हम हल्दी, मिर्च, जीरा पाउडर, सॉल्ट और गरम मसाला ऐड करेंगे। ये मसाला घर का बना हुआ है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। अब हम ग्रेवी तैयारी करेंगे तो इसके लिए एक पैन में घी ऐड करेंगे। जब घी मेल्ट हो जाए तब हम इसमें तेज़पत्ता और जीरा ऐड करेंगे। अब इसमें स्लाइस किया हुआ अदरक और हरी मिर्च ऐड करेंगे। मैंने इसे स्लाइस में इसलिए कट किया, अगर किसी को ये पसंद ना हो तो वो इसे साइड कर सकता है। अब मैं इसमें खड़ा मसाला ऐड करूँगी। जब इसकी खुशबू आने लगे तब हम इसमें फेंटी हुई दही ऐड करेंगे। दही जब आप इसमें ऐड कीजिएगा तो गैस की फ्लेम लो या फिर ऑफ रखिएगा और इसे हम चलाते रहेंगे। जब इसमें एक उबाल आ जाए तब हम इसमें वेजिटेबल ऐड करेंगे। जब इसमें उबाल आ जाए तब हम इसमें मटर ऐड करेंगे। मैंने इसे फ्राई नहीं किया है, मैंने इसे बॉईल किया है। अब इसमें एक उबाल आने तक कुक करेंगे। देखिए इसमें एक उबाल आ गया है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। मेरी ग्रेवी तैयार है। मेरी ग्रेवी भी तैयार है, चावल भी कुक है। मैंने इसे लौंग के साथ कुक किया है। अब मैं इसकी लेयरिंग करती हूँ। तो इसके लिए एक पैन लेंगे, उस पर हम घी ऐड करेंगे और घी को चारों तरफ से फैला लेंगे। अब मैं चावल की सबसे पहले लेयरिंग लगाऊंगी।
फिर उसमें पूरी ग्रेवी ऐड कर दूँगी, उसकी लेयरिंग लगाऊंगी। अब मैं फ्राई की हुई Bread की स्लाइस ऐड करूँगी और उसकी लेयरिंग करूँगी। फिर मैं ऊपर से चावल का एक लेयर और लगाऊंगी। इसमें हरी मिर्च ऐड करूँगी, फ्राई किया हुआ अनियन ऐड करूँगी और हरा धनिया ऐड करूँगी। फिर हम लेमन जूस ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे केसर का यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ फूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। एक दो चम्मच मैं इस पर फूड कलर ऐड करूँगी और चारों कोना से मैं इस पर घी ऐड कर दूँगी। और इसे दम लगाने के लिए इसे आटे से हम कोटिंग कर देंगे और ऊपर से गरम मसाला ऐड करेंगे। इसे हम 10-15 मिनट के लिए दम लगाएंगे। दम लगाने के लिए एक तावा लेंगे, उसे लो फ्लेम पर हीट होने देंगे। जब वो गर्म हो जाए तब हम उस पर बर्तन को ऐड कर देंगे और 10-15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर दम लगाने के लिए रख देंगे। 15 मिनट बाद गैस को ऑफ कर देंगे और इसे 5 मिनट का रेस्ट देंगे। 5 मिनट बाद मैं इसे ओपन करूँगी। जब मैं इसे ओपन करूँ तो इसकी खुशबू बहुत ही लाजवाब है। इसकी खुशबू मेरे घर में चारों तरफ फैल गई है। मैं आपको दिखाती हूँ, मेरी बिरयानी रेडी है। देखिए इसका चावल कितना खिला खिला है, लग रहा है ना देखने में खूबसूरत, क्योंकि Ghar ka Zaika with khushbu में जो दिखता है वही पकता है। अब मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। इसे मैं दही के रायते के साथ परोसूंगी और ऊपर से फ्राई किया हुआ अनियन। और बिरयानी तो बिना नींबू का अधूरा है, तो इसके लिए मैं एक नींबू की स्लाइस और हरी मिर्च ऐड करूंगी। मेरी बिरयानी रेडी है।
मैंने इतने प्यार से बनाया तो इसे टेस्ट करना तो ज़रूरी है। तो चलिए इसे टेस्ट करते हैं। देखिए चावल कितना खिला खिला है। वाह, मज़ा आ गया। ये बिरयानी बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बना है। अगर यकीन नहीं होता तो आप एक बार इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी है। I hope आपको Bread biryani की रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे एक सब्सक्राइब ज़रूर करें,
क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता, बट मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने को।
आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, kanoujia khushbu 122। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ भारत। Thank you for watching, take care and Namaskar.